एक छोटी सी गलती और हो गया मेरा पाँच हज़ार रुपये का नुकसान। क्या है कारण जिसकी वजह से जो मैं Gearbox खोला हुआ हूँ, उस सारे चीज़ों के बारे में मैं आपको बताऊँगा। जैसा कि आप देख पा रहे हो कि ये है अगरबत्ती मशीन की Gearbox, और इस Gearbox को खोलने का कारण क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आप देख लीजिए कि आपकी अगरबत्ती मशीन में Gearbox में कौन-कौन सा जो है सिस्टम लगा होता है। इसमें आप देख रहे हैं कि कुछ ऑयल्स वगैरह लगे हुए हैं और बेरिंग है इसमें, सॉफ्ट वगैरह सब लगे हुए हैं और गियर भी इसमें जो है बहुत सारे लगे हुए हैं। सबसे बड़ा जो हमारा पार्ट्स होता है गियर का वो ये है, और उसके बाद जो हमारी मोटर से निकल के आती है, मतलब जो मोटर से कनेक्टेड होती है वो ये वाली बेरिंग है। इसकी वो मदद से जो है सारा जो है गियर्स आपस में घूमने लगते हैं और जो है इसमें पावर जनरेट होता है। अब उसके बाद मैं बताऊंगा कि इसमें जो है गलती क्या हुई थी। जैसा कि देख रहे हो ये कुछ पार्ट्स मैं रखा हुआ हूँ और प्रॉब्लम जो है इसी पार्ट्स की वजह से आ गई इसमें। और ये है एक सॉफ्ट जो कि हमारा जो है कटर और कटोरा जिसमें फिट होता है, और इसका जो है ये प्लेट है, और ये सारा सिस्टम मेरे को निकालना पड़ा। और गलती ये हुई थी कि मशीन जब रनिंग में थी तो उसमें से कुछ बॉकेट में साउंड आया, और साउंड ये था कि उसमें कुछ जो है फंस चुकी थी। और फंसने के बाद ये हुआ, जैसा कि देख रहे हो ये मैग्नेट जो है टूटा हुआ है। सबसे पहले ये मैग्नेट जो है टूटा, और मैग्नेट टूटने के बाद वो बॉकेट में जाके मिक्स हो गया, और मिक्स होने के बाद इसमें सबसे पहले ये जो लॉक होता है कटर का लॉक, ये भी टूटा, और टूटने के बाद ये सारा सिस्टम जो है डैमेज कर गया। जैसा कि देख रहे हो ये कटोरी का जो है मैग्नेट वो भी टूट गया है। इसमें तो बहुत सारा जो है नुकसान हो गया, और सबसे बड़ा नुकसान जो है इसमें आया था। जैसा कि देख रहे हो इसको मैंने नहीं मिलने पर वेल्डिंग करके इसे बनवाया हुआ है, जो कि गैस वेल्डिंग है, और मेरे ख्याल से ये चल जाएगा क्योंकि ये पार्ट्स जो है मिलना मुश्किल है। मैंने बहुत जगह जो है ट्राई किया कि ये पार्ट्स कहीं से मिल जाए, लेकिन ये पार्ट्स कहीं मिल नहीं पा रहा है। और जो है सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है इसी का है, क्योंकि ये वेल्डिंग में तो लॉन्ग टाइम नहीं चलेगा, क्योंकि वेल्डिंग एक टेम्प्रेरी होता है, लेकिन कुछ दिन के लिए शायद जब तक पार्ट्स ना मिले चलाना पड़ेगा। और ये जो है काफ़ी कॉस्टली होता है, जैसे कि आप देख रहे हो।
काफ़ी महंगा होता है ये सॉफ्ट। और इसमें से जो दिक्कत हुई थी वो थी इसकी जो चूड़ी, ऊपर की जो इसमें बोल्ट जो हम टाइट करते हैं, जिसमें अपना कटर और जो है लॉक फिट होता है, वो टूट गया था। जैसा कि देख रहे हो ये बोल्ट जो है पहले लगी हुई थी और यहीं से जो है ये टूटी हुई है। और उसके बाद इसको रिपेयरिंग करके बनवाना पड़ा क्योंकि नया तो मिल ही नहीं रहा है ये मार्केट में। और एक छोटी सी गलती की वजह से ये जो है ये सॉफ्ट भी ख़राब हो गया मेरा, और ये कटर तो खैर ये मार्केट में मिल जाएगा, लेकिन ये भी पूरी तरीके से ख़राब हो गया। और उसके बाद जो है कटोरा, इसमें भी जो है मैग्नेट वगैरह टूट गए हैं और मेरे ख्याल से कुछ दिन चल जाएगा ये। और जो है इसका एक बेरिंग जो इसमें नीचे की तरफ लगा होता है, वो बेरिंग भी किसी वजह से ख़राब हो चुकी थी। तो ये सारा पार्ट्स मेरे को अब चेंज करना पड़ेगा। फ़िलहाल सॉफ्ट का तो कुछ प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो गया, और ये कैसे लगता है वो पूरा प्रोसीजर मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद मैं बताता हूँ कि ये सॉफ्ट जो है किस तरीके से जो है लगता है। इसके नीचे एक छोटी सी और बेरिंग लगी होती है, वो बेरिंग में आके ये फंसता है, जैसे कि आप देख रहे हो ये। तो ये तो हो गया हमारा। और जैसा कि मैं आपको बताया हूँ कि इसमें किस तरीके से जो है प्रॉब्लम आती है, तो आप ध्यान ज़रूर रखिए कि जब आप मशीन चला रहे होंगे, अगर उसमें कुछ कटने का या फिर कुछ टूटने का आवाज़ जो है आता है तो तुरंत आप उसे बंद कर दीजिए। और अगर आप कंटिन्यू उसको चलाते रहेंगे तो हो सकता है उसमें कुछ बड़ी प्रॉब्लम्स आ जाए, जैसा कि मेरे साथ ये हुआ। और आप तुरंत उसे बंद करके आप बॉकेट खोल के आप चेक कर लेना कि क्या इसमें जो है फंसा हुआ है। और ये एक छोटी सी गलती जिसकी वजह से मेरा इसमें पाँच हज़ार रुपये लगभग जो है नुकसान हो गया। और नुकसान तो अलग चीज़ है, लेकिन ये मशीन भी एक हफ्ते से बंद पड़ी है क्योंकि ये पार्ट्स मिलना मुश्किल हो गया था। तो जैसे तैसे इसे जुगाड़ से मैंने बनवा लिया इसे, अब शायद मिलने तक इसको चलाना पड़ेगा। तो बिल्कुल आप ध्यान रखें कि अगर कोई छोटी सी छोटी भी प्रॉब्लम आती है तो आप उसे तुरंत से तुरंत रिपेयरिंग करें या फिर चेक करें, नहीं तो कुछ ऐसी गलतियां हो जाती हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी नुकसान हो जाता है। और अगरबत्ती मशीन आप तो जानते ही होंगे कि प्रॉब्लम्स का इसमें अंबार जो है लगा हुआ है, और इसमें जो है बेरिंग्स वगैरह भी चेंज करने पड़ेंगे। बाकी जो बेरिंग है वो ठीक है, इसमें कोई चाल वगैरह नहीं आया। जैसा कि आप कभी समय में खोलना पड़ गया आपको तो आप ज़रूर जो पार्ट्स लगे होते हैं वो आप ज़रूर चेक करके रखें। और इसमें जो है सारे गियर सब सही हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं था। प्रॉब्लम जो है इसी का था, जिसकी वजह से ये पूरा खोलना पड़ा, क्योंकि ये जो चूड़ी है वो चूड़ी टूटने की वजह से इसको पूरा सिस्टम जो है पूरा खोलना पड़ गया था। और खोलते समय तो वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि थोड़ी सी जल्दबाजी में ये सब काम करना पड़ा। और जो फिट करते समय मैं आपको बताऊंगा कि इसको किस किस टाइप से आपको किस किस पोजीशन में लेके फिट करना होता है।